ऑल राइट, उम्मीद करता हूं कि पिछले बीते सभी त्योहार आपने बहुत अच्छे से एंजॉय किए होंगे। अब मुद्दे की बात पे आते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे 90 डेज के अंदर 90% लाने की, 90 मार्क्स लाने की आपको तैयारी करनी है अपने बोर्ड एग्जाम के लिए विद फुल ऑफ मोटिवेशन। उसी मोटिवेशन को, उसी एनर्जी को बरकरार रखते हुए आज की यह वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूं। आपने थंबनेल पढ़ ही लिया होगा। आज मुझे आप लोगों से कुछ चाहिए। क्या चाहिए? मुझे आपसे आपके साढ़े तीन घंटे चाहिए। कितने होते हैं साढ़े तीन घंटे? अरे सिर्फ इतने ही होते हैं कि आप किसी सिनेमा हॉल में जाके टाइगर थ्री या कोई सी मूवी देख के आ जाएंगे, बस इतना ही टाइम लगेगा और यही है साढ़े तीन घंटे। या तो आप जाइए मूवी देख के आ जाइए, थोड़ी देर का आपको उसमें बदले में मिलेगा हो अल्लाह, ओए होए मजे आ गए, शाहरुख खान की एंट्री हो गई, धमाधार एक्शन, बस यही मिलेगा थोड़ी देर के लिए। या तो आप वही साढ़े तीन घंटे मुझे दीजिए, मुझ में इन्वेस्ट कीजिए। मैं आपको क्या दूंगा? मैं आपको ये दूंगा, ये बुक देख रहे हैं ना आप, आपकी ही बुक है ना ये, साढ़े तीन घंटे के अंदर बारह हजार छह सौ सेकंड्स के अंदर यानी दो सौ दस मिनट के अंदर ये पूरी बुक का syllabus मैं कंप्लीट करवा दूंगा। जी हाँ, यकीन नहीं हो रहा, सच कह रहा हूं, साढ़े तीन घंटों के अंदर पूरी बुक कंप्लीट हो जाएगी। बिलीव ना हो तो ये वीडियो एंड तक देख लीजिए। स्वागत है आप सभी का आपके प्यारे चैनल Dear Sir में। सबसे पहले वीडियो को लाइक करो और अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दो ताकि उनको भी पता चल जाए कि कैसे Dear Sir साढ़े तीन घंटे के अंदर syllabus कंप्लीट करवा रहे हैं। आइए अब बात करते हैं। ये आपका syllabus है, ये आपके यूनिट है, इनके अंदर आपके चैप्टर हैं। चैप्टर नंबर वन से मैं स्टार्ट करता हूं। तो चैप्टर नंबर वन है आपका Real Number. क्या क्या इसके अंदर से बोर्ड एग्जाम में आएगा, देखिए मुद्दे की बात। तीन नंबर का एक सवाल ये आपका रखा हुआ है बोर्ड एग्जाम में भी और प्री बोर्ड एग्जाम में भी। और प्री बोर्ड एग्जाम का आपको पता है कि इस बार पहले से ही स्टार्ट हो रहे हैं, तो ध्यान दीजिए। Proofs of irrationality of root two, root three, root five के रूट टू को या रूट थ्री को या रूट फाइव को इरेशनल प्रूफ करना है, कैसे आपको इसको बनाना है। ये वीडियो आप देख रहे हैं मेरी 4.3 मिलियन व्यूज इस वीडियो से बनाना है। अब मैं आपसे ये नहीं कहूंगा कि जाओ मेरी ये वीडियो देख लो और नहीं नहीं नहीं, कुछ भी नहीं, समझते रहो बात को। मैंने आपके सिर्फ साढ़े तीन घंटे मांगे, उससे ज्यादा कुछ नहीं लूंगा। देखिए इस वीडियो को आपको देखना है कहां से स्टार्ट करना है, आपको पांचवें मिनट से और तेरहवें मिनट तक देखना है। कितने मिनट हो गए जरा काउंट करो, यहां से यहां तक सिर्फ आठ मिनट। आठ मिनट के अंदर आपका तीन नंबर का यह सवाल पूरा हो जाएगा। आठ मिनट में मूवी देखने आते तो क्या करते, सिर्फ आप तैयार होते, या तो तैयार हो लो मूवी के लिए या आठ मिनट मुझे दो और तीन नंबर पक्के कर लो अपने। अब क्या करना है आपको, क्या ये वीडियो यूट्यूब पे जाना है, सर्च करना है, ढूंढनी है, फिर पांच मिनट आगे बढ़ाना है, कुछ भी नहीं करना आपको। जी हाँ, कैसे फिर यहां पर देखो, समझो बात को। ये जो है, जो मैंने ये पीडीएफ बनाई है, ये जो मैंने स्लाइड बना रखी है, इसकी एक पीडीएफ बनेगी। वो पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगी। कान खोल के सुन लो, कहां मिलेगी, हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगी। और मैं अपने इंस्टाग्राम के भी ऊपर स्टोरी पर लगा दूंगा। उस पीडीएफ को आप डाउनलोड करना। फिर क्या होगा, फिर यहां पर यह होगा, यहां पर ना आपको उसमें एक लिंक मिलेगा। क्या मिलेगा, एक लिंक मिलेगा इस तरह से।
अब यहाँ पर लिखा हुआ है start from five minutes to thirteen minutes, पांचवें मिनट से ये वीडियो देखने तेरहवें मिनट तक। यहाँ पर एक लिंक दिया गया होगा, आपको क्या करना है वो पीडीएफ डाउनलोड करके अपने फोन में रखना और उस लिंक पर क्लिक करना। जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करोगे डायरेक्ट आपके सामने ये वीडियो खुलेगी और पांचवें मिनट से खुलेगी। जी हाँ, ये है मजेदार खेल, ये पूरा सिस्टम आपके लिए बनाया है, बहुत मेहनत इसमें लगी है। लिंक पर क्लिक करोगे डायरेक्ट ये वीडियो खुलेगी, पांचवें मिनट से खुलेगी। कैसे आपको डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखा देता हूं, देख कर जाओ, सीख कर जाओ। जैसे कि यहां पर ये पीडीएफ है, ठीक है जी, अपने फोन में रखना, ये लिंक आपको दिख रहा है। जैसे आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने वीडियो खुल जाएगी।
तो सवाल हमसे कह रहा है कि prove that root five is irrational, कि आप ये साबित कर दो कि रूट फाइव एक इरेशनल नंबर है।
देखा आपने?
कैसे साबित करोगे?
तो यही मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि लिंक पर क्लिक करके आपको कहीं भटकना नहीं पड़ेगा, ना आपको यूट्यूब पे जाना पड़ेगा, ना सर्च करना पड़ेगा, ना आगे बढ़ाना पड़ेगा। लिंक पर क्लिक करो, डायरेक्ट मुद्दे की बात शुरू होगी। तीन नंबर आपके आठ मिनट के अंदर तैयार हो जाएंगे। तो यहां से आपको तैयार कर लेना है पहला चैप्टर। ऐसे ही हर एक चैप्टर के अंदर से क्या क्या आपको पढ़ना है और वो कौन से लिंक से पढ़ना है, बहुत तगड़ी जानकारी है। सिर्फ बहुत कम टाइम के अंदर पूरा syllabus आप कंप्लीट कर लेंगे। अपनी प्री बोर्ड की तैयारी हो जाएगी आपकी और बोर्ड की तैयारी तो फिर हो ही जाएगी। देखते रहिए वीडियो। Chapter Number 2 है आपका पॉलिनोमियल्स यानी बहुपद। दो ही चीजों के अंदर से आपके सवाल बनेंगे प्री बोर्ड और बोर्ड के अंदर। क्या है वो दो चीजें? एक है आपका जीरोस ऑफ द Polynomial और दूसरा है आपका relationship between zeros and coefficient of quadratic polynomial. कहां से इन दोनों चीजों को सीखूं? ये मेरी वीडियो है 10 मिलियन व्यूज। मैं व्यूज इसलिए आपको गिनवा रहा हूं क्योंकि यूट्यूब पर मैथ्स की सबसे ज्यादा देखी जाने वाली वीडियो, जी हाँ समझ जाओ आप, यही है, इसीलिए आपको दिलवा। क्यों है ऐसा? क्वालिटी कंटेंट आपको हम देते हैं। अब यहां पर देखिए पहली जो चीज है क्या है आपकी जीरोस ऑफ अ Polynomial. तो ये जो जीरोस ऑफ अ Polynomial आपको सीखना है वो आप सीखेंगे इस वाले लिंक से। ये आपको स्टार्ट यहां पर आपको जब पीडीएफ डाउनलोड करेंगे टेलीग्राम से तो यहां पर आपको एक लिंक दिखाई देगा, उस लिंक पर क्लिक करते ही आप जीरोस ऑफ Polynomial सीखेंगे। वीडियो खुद पंद्रहवें मिनट सोलहवें सेकंड से स्टार्ट हो जाएगी। कहां तक देखनी है? बाईसवें मिनट तक देखनी है। देख लो पंद्रह से बाईस, सिर्फ सात मिनट के अंदर, छह से सात मिनट के अंदर आपका जीरोस वाला कॉन्सेप्ट पक्का हो जाएगा, तैयार हो जाएगा आपका। इसमें से सवाल आता है, जी हाँ, इसीलिए आपको बता रहा हूं। दूसरा जो ये लिंक है ये आपका है रिलेशनशिप बिटवीन के लिए। तो दूसरा लिंक जो है वो आपका इसके लिए है, इस वाले के लिए आपके पास जो यहां पे आपको लिंक मिलेगा, आप वो वाला लिंक जो है उस पर क्लिक करना। लिंक पर क्लिक करते ही कहीं नहीं भटकना आपको, बहुत कम टाइम के अंदर डायरेक्ट वीडियो शुरू होगी आपकी बीस मिनट चालीसवें सेकंड से और इकतीसवें मिनट तक देख लेना। दस मिनट के अंदर क्या रिश्ता होता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है, कैसे इसके सवाल आते हैं, ये सब चीजें क्लियर। तो यहां पर आप देख लो सात छह सात मिनट यहां पर मान लो दस मिनट यहां पर, पंद्रह से सत्रह मिनट के अंदर आपका Polynomial चैप्टर कंप्लीट हो गया। तो 17 मिनट ये मानो और 8 मिनट उसके मानो, 25 मिनट के अंदर दो चैप्टर आपके तैयार हो जाएंगे। मैं क्या बता रहा हूं, साढ़े तीन घंटे, बिलीव ना हो तो जोड़ते हुए चलना, आपका Polynomial बन गया है। आइए अगले चैप्टर की फटाफट से बात कर लेते हैं। अगला चैप्टर है आपका pair of linear equations in two variable. इसके अंदर से भी दो ही चीजें आपको बनानी है, पढ़नी है, तैयार करनी है। पहले चीज आपकी क्या है, pair of linear equation two variable का graphic method, graphic method of their solution, मतलब जो उनके सॉल्यूशन आएंगे ग्राफ पे उसको कैसे निकालते हैं, उसकी कंसिस्टेंसी इनकंसिस्टेंसी, ये आपको सीखना है। दूसरी चीज आपको सीखनी है सेम, आपको सॉल्यूशन सीखना है किसके ऊपर, एल्जेब्रिक फॉर्म में लिखकर एक्स वाई जेड मानकर। तो ठीक है, वेरिएबल्स एल्जेब्रिकली, और तीन तरीके इसके होते हैं, एक होता है आपका सब्स्टिट्यूशन मेथड, एक होता है आपका एलिमिनेशन मेथड, एक आपका होता है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, जो कि यहां पर नहीं है, नहीं है तो सीबीएसई वालों को नहीं पढ़ना, आपके syllabus में वो नहीं है। तो सब्स्टिट्यूशन और एलिमिनेशन इनकी ही प्रॉब्लम आएंगी। तो यहां पर ग्राफ वाला समझने के लिए आप इस लिंक पर क्लिक करना, डायरेक्ट ग्राफ का कॉन्सेप्ट शुरू होगा, डायरेक्ट, कोई फालतू की कुछ भी बातचीत नहीं होगी, कहीं आपको भटकना नहीं है। और अलजेब्रा वाले के लिए आप इस वाले लिंक पर क्लिक कर देना, जो इसका लिंक यहां पर आपके लिए पीडीएफ में दिया गया होगा। रिपीट कर दूं, पीडीएफ कहां मिलेगी, टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगी हमारे, और इंस्टाग्राम की स्टोरी के ऊपर भी मैं आपके लिए लगा दूंगा ताकि आपको आराम से मिल जाए। टेलीग्राम ग्रुप में जाओ तो ग्रुप ज्वाइन भी कर लेना। ऑल राइट, तो यहां से ये दो चीजें देखो, यहां पर ये सीखो, और कितने मिनट से कितने मिनट तक देखनी है ये भी मैंने आपको बता रखा है, तो फालतू भी नहीं देखनी है आपको, बस जितना कहा गया है उतना कर लो, आपका syllabus तो कंप्लीट हो जाएगा। अगले चैप्टर की बात कर लेते हैं जिसका नाम है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसके अंदर से आपको तीन चीजों के अंदर से सवाल आएंगे, प्री बोर्ड में भी बोर्ड में भी। कौन सी वो तीन चीजें हैं? पहला है आपका सॉल्यूशन ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, मतलब क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो होती है उसके सॉल्यूशन, उसको सॉल्व करना, उसको हल करना, उसके आंसर निकालना। कैसे कैसे? पहला तरीका है आपका फैक्टराइजेशन, फैक्टर करके निकालो, और दूसरा तरीका है आपका using quadratic formula. Quadratic formula याद है ना आपको, minus b plus minus under root d upon वो वाला जो फॉर्मूला होता है आपका, वो फॉर्मूला डिस्क्रिमिनेंट जिसमें आप निकालते हैं उस फॉर्मूले को लगा के। और तीसरी चीज है आपकी रिलेशनशिप बिटवीन डिस्क्रिमिनेंट और नेचर ऑफ रूट, मतलब नेचर ऑफ रूट का और डिस्क्रिमिनेंट का क्या रिलेशन है, क्या कनेक्शन है, क्या उनका नेचर है, ये आपको बताना है, ये चीजें आपको पढ़नी है। तो तीन चीजें पढ़नी है, तीन लिंक यहां पर आपको इसके पेज के ऊपर मिलेंगे। तो पहला लिंक आपको मिलेगा सॉल्यूशन बाय फैक्टराइजेशन। इतने मिनट से वीडियो शुरू होगी, सिर्फ पैंतीसवें मिनट तक देखनी है, फैक्टराइजेशन क्लियर हो जाएगा। यहां पर जो आपको लिंक दिया गया होगा उस लिंक पे क्लिक कर लेना। अगर आपको क्वाड्रेटिक फॉर्मूला सीखना है या समझना है तो यहां पर जो आपको लिंक दिया गया होगा उस लिंक पर क्लिक करना, डायरेक्ट क्वाड्रेटिक फॉर्मूले का कॉन्सेप्ट शुरू होगा, छियालीसवें मिनट से वीडियो शुरू होगी, सिर्फ इक्यावनवें मिनट तक देखना, सिर्फ पांच मिनट में आपका क्वाड्रेटिक फॉर्मूला क्लियर हो जाएगा। जी हाँ, यही तो बात है सारी, नेचर ऑफ रूट की बात होगी तो यहां पर जो लिंक होगा उस पर क्लिक करना और इतने मिनट से वीडियो शुरू होगी, सिर्फ इतने मिनट तक देखनी है, सिर्फ पांच मिनट के अंदर नेचर ऑफ रूट क्या होते हैं, मोर देन जीरो आए तो क्या होगा, लेस देन जीरो आए तो क्या होगा, इक्वल टू जीरो आए तो रूट कैसे आएंगे, ये सब चीजें वहां पर आपको पता चल जाएंगी। चाहो तो आप वीडियो देखते देखते साथ साथ अपने नोट्स भी बना लेना ताकि आपको एंड टाइम पर रिवाइज करना आसान हो जाए। ये चीजें करो फटाफट, देखता हूं ना कैसे syllabus कंप्लीट नहीं होगा, अरे होकर रहेगा। एक अगला मजेदार चैप्टर समांतर श्रेणी यानी अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। इसके अंदर से सिर्फ दो ही फॉर्मूले हैं। एक है आपका nth term का फॉर्मूला, मतलब कोई सा भी टर्म आपको निकालना है उसका क्या फॉर्मूला होता है, सिंपल सा है। एक है आपका सम निकालने का फॉर्मूला कि अगर आपको उनका जोड़ निकालना हो तो उसके अंदर से भी आपका सवाल बन सकता है। तो इसमें से भी इसमें से भी छोटे नंबर में भी सवाल आएंगे, बड़े नंबर में भी सवाल आएंगे, फॉर्मूले यही दो आपके यूज होंगे। तो इनको सीखने के लिए क्या करना, यहां जो आपको लिंक दिया गया है वो लिंक है आपका nth term वाले का। कितने मिनट से, छब्बीसवें मिनट से वीडियो शुरू होगी। तो आपको यूट्यूब पे जाके भटकना नहीं है, वीडियो कौन सी देखूं कौन सी खोलूं कहां जाऊं, कुछ नहीं, डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करो, यहां से वीडियो शुरू होगी और उनतीस मिनट चालीस सेकंड तक वीडियो देखो, nth term का पूरा कॉन्सेप्ट विद क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। चाहो तो साथ साथ जो चीजें समझ में आए उनका नोट्स बना लेना अपने हिसाब से देखते हुए। अगला है आपका sum of nth term. Nth term जो भी पद आपको दिए गए होंगे उनका जोड़ निकालना होगा, तो क्या कॉन्सेप्ट है उसका, क्या फॉर्मूला है उसका, कैसे निकालते हैं, सम के दो तीन फॉर्मूले हैं, सारे फॉर्मूले मैंने आपको बताए हैं। बस क्या करना है, जो लिंक यहां दिया गया है उस लिंक पर क्लिक करो, डायरेक्ट यहीं से बात शुरू होगी। जी हाँ, कुछ फालतू बात नहीं होगी, यहीं से बात शुरू होगी। तिरपन मिनट पचास सेकंड से बात शुरू होगी और एक घंटे तक ये वीडियो देखना, मतलब एक घंटे तक कितना हो गया, मुश्किल से साढ़े छह सात मिनट, साढ़े छह सात मिनट इन्वेस्ट करो और सम वाला क्वेश्चन तैयार करो। बड़े नंबर में भी इसमें से सवाल आता है, बोर्ड एग्जाम में भी, प्री बोर्ड एग्जाम में भी, इसीलिए इनको हल्के में मत लो, फटाफट से syllabus कंप्लीट करने के लिए ये देख लो। अब अगर आपको डाउट हो रहा हो कि साढ़े तीन घंटे में होगा भी या नहीं होगा, तो आपको जितने जितने मैंने ये मिनट्स बताए हैं इनके बीच का ड्यूरेशन काउंट करके जोड़ के खुद देख लेना और कमेंट करके भी बता देना कि कितने बैठ रहे हैं। कम ही बैठेंगे, ज्यादा तो नहीं बैठेंगे, इतनी बात की गारंटी मैं ले सकता हूं। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, यहां पर तीन चीजें हमें दिखाई दे रही हैं। पहला है आपका कॉन्सेप्ट, एक है आपका डिस्टेंस फॉर्मूला, एक है आपका सेक्शन फॉर्मूला। ये तीन चीजें। सबसे पहले कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, क्या है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, क्या है ये ग्राफ पेपर, क्या है लीनियर इक्वेशन, कैसी बनती है, तो सारा कॉन्सेप्ट आपको मिलेगा इसके नीचे जो यहाँ पर लिंक होगा, इस लिंक के अंदर कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है। दो मिनट से वीडियो शुरू होगी, डायरेक्ट होगी, आपको कोई टाइम नहीं बढ़ाना, आपको तो सिर्फ लिंक पर क्लिक करना है और वीडियो देखनी है और अपने नोट्स बनाने हैं, बस आपका तो ये काम है, सिर्फ कुछ भी आपको आगे पीछे नहीं करना। तो दो मिनट से वीडियो शुरू होगी, छह पैंतालीस, मतलब चार मिनट पैंतालीस सेकंड के अंदर आपका पूरा कॉन्सेप्ट ऑफ कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और ग्राफ ऑफ लीनियर इक्वेशन ये आपका क्लियर हो जाएगा, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। फिर आ जाओ डिस्टेंस फॉर्मूले पे, ये डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है, कैसे इसका यूज होता है, कैसे हम इसको पेपर में यूज करेंगे सवालों के अंदर, वो सब आप सीखेंगे। यहाँ पर जो आपको लिंक दिया गया होगा, तो डिस्टेंस फॉर्मूला स्टार्ट होगा आठवें मिनट से सत्रह सेकंड तक। टाइम लिया है मैंने, टाइम लिया है, कॉन्सेप्ट बताया है, कैसे बना, क्यों बना, क्या बना, कि इसके पीछे की वजह क्या है, फिर कैसे इसको क्वेश्चन में यूज करना है, दोनों चीजें यहां पर आप सीख लेंगे तो भैया आपका पक्का हो जाएगा डिस्टेंस फॉर्मूला। इसका सवाल आएगा, देख कर ढूंढ कर करके आना, जी हाँ ठीक है। सेक्शन फॉर्मूला अगला है, उसका लिंक यहाँ पर अलग से, लिंक पर क्लिक करना। अट्ठावनवें मिनट से वीडियो शुरू होगी और एक घंटे सातवें मिनट तक वीडियो देखना, इतनी ही सी देर में आपका सेक्शन फॉर्मूला तैयार हो जाएगा। समझ में भी आएगा आपको कि क्या है सेक्शन फॉर्मूला, क्यों है सेक्शन फॉर्मूला, कैसे है सेक्शन फॉर्मूला और मुझे कैसे सवालों में यूज करना है, वो सब चीजें आप सीख जाएंगे। इनके ड्यूरेशन काउंट कर लो, कुछ ही चंद मिनट के अंदर आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री चैप्टर तैयार हो गया है। बहुत बहुत बधाई हो आपको। ट्रायंगल चैप्टर, त्रिभुज प्रूफ करने वाले सवाल, बच्चे घबरा जाते हैं, कैसे प्रूफ करूं, कैसे ढूंढूं, क्या करूं। मैं आपको बताता हूं, इतना सारा आपको इस चैप्टर के अंदर से तैयार करना है, लेकिन यह बहुत कुछ मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। पहले जो अगर मैं यहाँ पे प्रूफ करने वाली थ्योरम की बात करूं तो ये थ्योरम है आपकी बीपीटी, जिसको आप लोग बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम के नाम से जानते हैं। वही यही है कि अगर एक लाइन जो है वो पैरेलल बनाई जाए ट्रायंगल की किसी एक साइड के, तो बाकी की जो दोनों साइड्स को होती होती है वो सेम रेशो में डिवाइड करती है। ये है आपकी बीपीटी थ्योरम। अगर आपको इसका कॉन्सेप्ट सीखना है, कैसे ये थ्योरम है, क्या ये काम करती है, कैसे इसको लिखा जाता है और कैसे प्रूफ करना है, तो बीपीटी थ्योरम आपको यहां मिलेगी। यहां पर आपको एक लिंक दिखाई देगा, जब आप पीडीएफ डाउनलोड करके अपने फोन में रखेंगे, इस जगह पर एक लिंक होगा। जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे, इस तरह से टच करते ही आपके सामने थ्योरम की बातचीत होना शुरू हो जाएगी। एक वीडियो खुलेगी और नौवें मिनट दसवें सेकंड से वो खुलेगी। यह है कमाल की बात। इतने मिनट से खुल के डायरेक्ट आपकी बीपीटी थ्योरम की बात होगी और यहां से यहां तक आपकी बीपीटी थ्योरम जो है वो क्लियर हो जाएगी, बीपीटी भी क्लियर हो जाएगी और कन्वर्स ऑफ बीपीटी भी क्लियर हो जाएगी। जी हाँ, अगली थ्योरम है आपकी कन्वर्स, मतलब बीपीटी थ्योरम का उल्टा, क्योंकि बीपीटी थ्योरम क्या कहती है, वो ये कहती है कि अगर एक लाइन जो है वो पैरेलल बनाई गई है ट्रायंगल की एक साइड से और बाकी की साइडों को वो एक पॉइंट पे डिस्टिंक्ट मतलब काटती है, तो क्या होगा, वो जो है सेम रेशो में डिवाइड होगी बाकी की दोनों लाइन। इसी का अगर उल्टा कर दो कि अगर कोई लाइन ट्रायंगल की दो लाइनों को बाकी की बराबर रेशो में बांटती है तो वो लाइन तीसरी लाइन के पैरेलल होगी, ठीक है जी, वो थर्ड साइड के क्या होगी, पैरेलल होगी। ये कन्वर्स है। तो ये दो थ्योरम आपकी यहां से तैयार हो जाएंगी। अब नीचे जो है ये सिमिलैरिटी साबित करने के, सिमिलैरिटी ढूंढने के तरीके हैं कि किन किन तरीकों को या किन किन चीजों को आप देखकर किन्हीं भी दो ट्रायंगल को, दो त्रिभुज को सिमिलर साबित कर सकते हैं। तो ये तीन तरीके मैंने यहाँ पे शॉर्ट में आपको बता भी दिए हैं। देखिए यहां लिखा हुआ है कि अगर दो ट्रायंगल के अंदर कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स, कोरस्पॉन्डिंग एंगल जो है वो बराबर हैं तो क्या होगा, तो क्या होगा, उनकी साइड जो है वो प्रोपोर्शनल में आ जाएंगी और ट्रायंगल सिमिलर हो जाएगा। मतलब कौन सी criteria, angle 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 criteria, कि एंगल अगर इक्वल है तो साइड प्रोपोर्शन में होंगी और ट्रायंगल सिमिलर होंगे। दूसरा है आपका if their corresponding side of two triangle are proportional, अगर साइड जो है वो प्रोपोर्शन में है तो ट्रायंगल सिमिलर होंगे, तो साइड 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 वाला क्राइटेरिया लगा देना। और तीसरा है साइड एंगल साइड का क्राइटेरिया। तो ये तीन क्राइटेरिया से ही हम किसी भी ट्रायंगल को सिमिलर प्रूव करते हैं। सिमिलैरिटी सीखना भी तो चाहते हो ना, ऐसे थोड़ी बात बनेगी। तो भैया यहां पर एक लिंक आपको मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करो, यहां पर जो लिंक होगा लिंक पर क्लिक करते ही सारी की सारी सिमिलैरिटी मैंने आपको सिखा दी है ट्रायंगल की, बहुत बढ़िया तरीके से। यहां से आपको पंद्रह मिनट से वीडियो वीडियो शुरू होगी, पच्चीसवें सेकंड से ये वीडियो में सिमिलैरिटी का कॉन्सेप्ट सिखाया है। तो बस ये दो लिंक पे क्लिक करो, नोट्स बनाओ, ध्यान से देखो, पूरा का पूरा ट्रायंगल चैप्टर आपका क्लियर हो जाएगा प्री बोर्ड एग्जाम के लिए, बोर्ड एग्जाम के लिए भी, और syllabus आपका पूरा होगा। अगर अभी तक भी आपने कुछ नहीं पढ़ा तो बिलीव मी, ये वीडियो देख लो, ये पीडीएफ डाउनलोड कर लो और जैसा जैसा मैं कह रहा हूं वैसा वैसा कर लो। साढ़े तीन घंटे के अंदर आपका syllabus कंप्लीट हो जाएगा, एक आपका रिवीजन हो जाएगा कि कौन से चैप्टर में क्या चीजें पूछी जाने वाली हैं। आप सिर्फ वही चीज पढ़ेंगे, फालतू कुछ नहीं पढ़ेंगे, कोई हार्ड वर्क नहीं होगा आपका, सिर्फ स्मार्ट वर्क मैंने आपको करवा रहा हूं। ये सारी मेहनत जो आपकी ढूंढने की थी, कितने टाइम से देखूं, ये सब मैंने आपके लिए कर ली है, मेरी टीम ने आपके लिए करके दी है। तो इसीलिए आपको तो सिर्फ आप रखा हुआ हलवा खाना है, हलवा तो पूरा पका दिया। यहाँ पर सर्कल चैप्टर के अंदर से टेंजेंट टू अ सर्कल और पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट क्या होती है, टेंजेंट क्या कॉन्सेप्ट है इसका, टेंजेंट कॉन्सेप्ट शुरू होगा इतने मिनट से। तो यहां पर जो आपको लिंक देखने को मिलेगा, लिंक पर क्लिक करते ही डायरेक्ट टेंजेंट का कॉन्सेप्ट शुरू हो जाएगा कि टेंजेंट क्या होती है, स्पर्श रेखा क्या होती है, ये शुरू हो जाएगा। पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट क्या होता है ये आपको समझ में आ जाएगा। जब ये समझ में आ जाएगा तो दो प्रूफ हैं, इनके ऊपर बेस्ड आपसे सवाल बनेंगे। तो ये दोनों प्रूफ, अरे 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 जाने दो, जब ये दोनों प्रूफ वन और प्रूफ टू, ये कैसे कैसे प्रूव होंगे, प्रूफ वन और प्रूफ टू की जो भी आपकी डेफिनेशन है, जो आपकी क्लैरिफिकेशन है, वो आपकी यहां से लेकर यहां तक में मैंने आपको क्लियर करवा दी है। तो एक लिंक आपको यहां पर देखने को मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करना तो ये जो प्रूफ वन और प्रूफ टू दोनों यहां पर इस दस मिनट के अंदर आपके कवर हो जाएंगे। तो ये दस मिनट और ये आपके दो मिनट, बारह से तेरह मिनट के अंदर आपका सर्कल चैप्टर के पूरा कॉन्सेप्ट सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि किसके अंदर से क्या-क्या सवाल आ सकते हैं और आप पेपर देने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो अगला चैप्टर, अरे भाई ट्रिग्नोमेट्री, सबसे ज्यादा बच्चे इससे डरते हैं। ट्रिग्नोमेट्री यूनिट के अंदर तीन चैप्टर हैं आपके, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी, इंट्रोडक्शन और आपका हाइट एंड डिस्टेंस। टेंशन मत लो मेरे मुन्ना राजाओ, आपके लिए पूरा इंतजाम कर दिया है, कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, सब कुछ आपको इसी पेज के ऊपर मिल जाएगा। बस क्या करना है, कुछ लिंक से क्लिक करना है, डायरेक्ट सवाल समझना है और चैप्टर तैयार हो जाएगा। जी हाँ, तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ टेबल लर्न ट्रिक। ट्रिग्नोमेट्री के अंदर जो टेबल है ट्रिग्नोमेट्री की, वो आपको याद करनी पड़ेगी, क्योंकि उसके अंदर जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज हैं, जिन रेशो की बात की गई है, इन रेशोज की वैल्यू है, तो वो वैल्यू आपको ट्रिग्नोमेट्री की टेबल से याद होगी। तो इसीलिए जो ट्रिग्नोमेट्री टेबल के यहाँ पर लिंक दिया गया है, उस लिंक से सबसे पहले आप ट्रिग्नोमेट्री की टेबल देखना कैसे बनी है, वो मैंने आपको समझाया है। और टेबल की वैल्यूज को याद रखने की भी शॉर्ट ट्रिक बताइए कि आपको रटना नहीं पड़ेगा, कुछ एक शॉर्ट ट्रिक है, उसकी हेल्प से आप टेबल को लिख सकते हैं, बना सकते हैं। तो वो टेबल आप खुद भी अपने नोट्स में, अपनी कॉपी में, अपने नोटबुक में, अपने रजिस्टर के अंदर बना लेना। ऑल राइट, यहाँ जो लिंक होगा तो यहाँ पर इतने टाइम से शुरू हो जाएगी खुद ही, इतने टाइम तक आपको वो देखनी है, फालतू आगे कुछ भी एक्स्ट्रा देखने की जरूरत नहीं है। ये आपकी तैयार हो गई। अब अगला जो आपका आता है height and distance. Height and distance के अंदर angle of elevation, angle of depression, ये क्या होता है, इनके ऊपर सवाल बनते हैं। तो भैया हाइट एंड डिस्टेंस के अंदर एंगल ऑफ एलिवेशन आपका स्टार्ट होता है तीन बज के, मैं तीन बज के कह रहा हूँ, तीसरे मिनट चालीसवें सेकंड से स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर आपको इसके आसपास एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करना। एंगल ऑफ एलिवेशन का इतने जबरदस्त तरीके से मैंने कहानी बनाकर डिमॉन्स्ट्रेशन करके प्रैक्टिकली करके आपको समझाया है, बहुत बढ़िया तरीके से आपको ये समझ में आएगा। और सेम एंगल ऑफ डिप्रेशन का भी ऐसी मैंने बताया है, कहानी बना के डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखा के आपको समझाया है। देखकर भी नहीं समझ पाओगे क्या? इतने तो बुद्धू नहीं हो आप, ठीक है, इतने तो आपके अंदर इतना तो दिमाग है ना, देख के समझ जाओगे। हाँ जी समझ जाओगे बिल्कुल, मुझे आपके ऊपर भरोसा है, बस ये भरोसा आपको भी अपने ऊपर रखना है। तो एंगल ऑफ डिप्रेशन आपका समझ में आएगा। यहाँ जो आपको लिंक मिलेगा उस लिंक पे क्लिक करना, इतने मिनट से वीडियो शुरू होगी, इतने मिनट तक देखना, सिर्फ इतनी ही देर में चंद मिनटों के अंदर angle of elevation clear, angle of depression clear और इनसे रिलेटेड सवाल भी क्लियर। जी हाँ, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। तो पीडीएफ बहुत काम की, डाउनलोड करना, अपने दोस्तों को भी शेयर कराना, ठीक है। ये टेबल की वो है वीडियो और ये हाइट एंड डिस्टेंस की वीडियो है। ये वीडियो मैंने पहचान के लिए लगा दी है कि ये वाले थंबनेल लगे ताकि आपको पहचान जाओ। वैसे तो इसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आप तो लिंक डायरेक्ट लिंक पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट ही वीडियो खुल के और इतने इतने मिनट से स्टार्ट हो जाएगी जहां से आपको उसको देखना है। तो इसीलिए बस ये लिंक बहुत काम के हैं, बहुत मेहनत लगी है इन लिंक्स को बनाने में, बहुत काम के लिंक है। ये सारे लिंक के पूरे पीडीएफ अपने पास संभाल के रखना बोर्ड एग्जाम तक। Next one is areas related to circle. इसके अंदर से एरिया ऑफ शेडेड रीजन का एक सवाल आपको जरूर देखने को मिलेगा बड़े नंबर के अंदर। तो कैसे इसको करना है, दो चीजें आपको पढ़नी है, पहला है एरिया ऑफ सेक्टर और दूसरा है एरिया ऑफ सेगमेंट। बस इन्हीं के अंदर से प्रॉब्लम बनेगी, प्रॉब्लम आपकी बनेगी एरिया और पेरीमीटर की। सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर होता है, पेरीमीटर टू पाई आर होता है, बहुत बेसिक सी चीजें हैं वो, तो इन्हीं के अंदर आपका सवाल बनेगा। और जो एंगल होगा वो 60, 90 या 120 ही होगा, इनके अलावा आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो लो जी, एंगल भी आपको सीबीएसई ने पहले बता रखा है कि इसी एंगल की तैयारी करना। एंगल क्यों बता रखा है? क्योंकि एरिया ऑफ सेक्टर और सेगमेंट के फॉर्मूले के अंदर ना थीटा एंगल आता है, एंगल लिखना पड़ता है, वो एंगल आपको सवाल में देखने को मिलेगा। तो सवाल से उठाएंगे, फॉर्मूले में लगाएंगे, फॉर्मूले में लगाकर फॉर्मूले को सॉल्व करेंगे और आंसर पाएंगे। तो इसका मतलब एरिया ऑफ सेक्टर क्या होता है, क्या इसका फॉर्मूला होता है, ये आपको समझना है और आपको याद करना है। मैंने रटवाया नहीं है, जी हाँ, मैंने जो आपको लिंक दिया है आप उस लिंक पर क्लिक करके देख लेना। मैंने फॉर्मूला आपको रटवाया नहीं है कि ये एरिया ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला है, इसको रट लो, ऐसा मैंने बिल्कुल नहीं बोला। मैंने आपको समझाया है कि फॉर्मूला कैसे बना है। जी हाँ, यही तो फर्क है Dear Sir में, यही तो है इन व्यूज की वजह, यही तो है आपके भरोसे की वजह। आपको यहाँ पर मैथ्स रटवाई नहीं जाती, आपको यहाँ पर फॉर्मूले रटवाए नहीं जाते, समझाए जाते हैं, सिखाए जाते हैं, कैसे बने हैं ये बताए जाते हैं ताकि आप उनको याद रख सकें। इसीलिए यहाँ जो लिंक मिलेगा आपको उसमें पता चल जाएगा कि एरिया ऑफ सेक्टर और एरिया ऑफ सेगमेंट का क्या क्या फॉर्मूले हैं और कैसे कैसे बने हैं और कैसे उनमें वैल्यूज पुट करके आंसर लाना है। इतने मिनट से वीडियो शुरू होगी और सत्ताईसवें मिनट चालीसवें सेकंड तक वीडियो देखनी है, इससे ज़्यादा देखनी भी नहीं है, आपका काम पूरा हो जाएगा। बाकी काम रह जाएगा प्रैक्टिस का। प्रैक्टिस की कोई सीमा नहीं है, कोई अंत नहीं है, जितना आप चाहें उतनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। मुद्दे की बात जो कवर करवाने की बात थी syllabus की, वो इतने से ही आपका काम हो जाएगा। अब बारी आई है मेरे फेवरेट चैप्टर की, जो 10th class में मेरा फेवरेट था, जिसका नाम है सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम्स। जी हाँ, इसमें कहने को बहुत सारे फॉर्मूले हैं, लेकिन मज़ेदार चैप्टर है, मज़ा आता है करने में। अब इसके अंदर देखिए सवाल किस किस्म से बनेंगे, ये भी सीबीएसई ने आपको दे रखा है, बता रखा है, जान लो देख लो। सवाल आपका बनेगा क्यूब के फॉर्मूले, क्यूबॉइड के फॉर्मूले, स्फीयर के फॉर्मूले, हेमिस्फीयर के फॉर्मूले और आपका सिलेंडर या फिर कोन, बस इनके ही फॉर्मूले आपको यूज करने हैं। कोई सी भी दो फिगर को एक साथ जोड़ के सवाल बनाया जाएगा। ये चीज यहाँ पे लिखी हुई है, surface area and volume of combination of any two of the following. इनमें से कोई सी भी दो लेके उनको जोड़ दिया जाए आपस में, कुछ भी बना दे रहा है, कोई खिलौना, कोई चीज, कुछ भी, ठीक है, कन्वर्ट करा जाए, इनके आपको फॉर्मूले याद करने हैं। आप कहाँ से याद करेंगे भाई साहब, ये पूरी वीडियो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जी हाँ, ये वाली जो वीडियो है सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम हुआ बच्चों का खेल, वाकई में ये तो फुल वीडियो 25 मिनट की आपको देखनी पड़ेगी। 25 मिनट उनचास सेकंड की वीडियो है, 25 मिनट ये पूरी वीडियो इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर मैंने आपको करवाए हैं सवाल, क्योंकि सवाल ही इंपॉर्टेंट है। कैसे सवाल आएंगे और कैसे उसमें फॉर्मूला पुट करना है, कैसे ये सोचना है कि कौन सा फॉर्मूला लगेगा, फिर उसको कैसे लगाना है, कैसे उसको सॉल्व करके अपना आंसर लाना है, ये सारी चीजें इसके अंदर मैंने आपको सिखाई हैं। तो ये पूरी वीडियो इंपॉर्टेंट है। अगर आप लेकिन चाहते हैं कि फॉर्मूले याद करूं तो आप इसका पहला पार्ट ये वाली वीडियो देख लेना। इसके अंदर मैंने आपको बताया है, क्या बताया है, ऐसी शॉर्ट ट्रिक कोई स्कूल नहीं सिखाएगा। जी हाँ, यहाँ मैंने आपको ये फॉर्मूले सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम के कैसे बने हैं, कैसे इनके क्यूब के, क्यूबॉइड के total surface area, cut surface area, volume, ये फॉर्मूले कैसे बने हैं, कैसे आपस में इनके रिश्ते हैं, कैसे आप इनको याद रख सकते हो, ये सारी शॉर्ट ट्रिक मैंने इस वीडियो में सिखा रखी है। 6 मिलियन के आसपास व्यूज है, 6.3 मिलियन, इसीलिए लाखों बच्चे फायदा उठा चुके हैं। आप पीछे क्यों हैं? टाइगर 3 बाद में देखना, पहले यहाँ पर फॉर्मूले बनाना सीखो। देखते ही देखते आपकी जो ये बुक है ये पूरी होने को आई है, इसका सेकंड लास्ट चैप्टर आ गया है। देखा आपने, स्टेटिस्टिक्स के यहाँ पर सिर्फ तीन चीजें आपको पढ़नी है, मीन, मीडियन, मोड। अब ये वाली वीडियो है, लेकिन कहाँ से देखनी है ढूंढना आपको नहीं है, मैंने आपके लिए ढूंढ दिया है। यहाँ पर लिंक दिए गए होंगे, मीन का लिंक, मोड का लिंक और मीडियन का लिंक। अगर आपको मीन सीखना है, मीन क्या होता है, क्या मीन का फार्मूला होता है, कैसे फॉर्मूला रखा जाता है, कैसे लगाना है, तो भैया यहाँ जो लिंक दिया गया होगा उस लिंक पर क्लिक करो। 5 मिनट 25 सेकंड से वीडियो स्टार्ट होगी और 18 मिनट तक देखो। जी हाँ, टाइम ज्यादा है, क्यों? क्योंकि ये कॉन्सेप्ट सिखाया है, मीन बना कैसे, मीन आया कैसे, मीन होता क्या है, मीन का फॉर्मूला क्या है, कैसे उसको लगाना है, वो सब चीजें इस वीडियो में आपको सीखने को मिल जाएंगी। यहां तक देखकर आपने मीन सीख लिया, फिर दूसरे लिंक पर आ जाओ, फिर यहां से दूसरे लिंक पर क्लिक करो मोड सीखने के लिए। फिर मोड स्टार्ट होगा आपका उनचासवें मिनट से, जो चलेगा सत्तावनवें मिनट तक। यहां पर आपको मोड सीखने को मिलेगा, मोड क्या वाला है, मोड का फॉर्मूला क्या होता है, क्या क्या वैल्यूज होती हैं मोड में, और वो वैल्यूज टेबल में कहां कहां पर होती हैं, कैसे उन वैल्यूज को ढूंढना है, कैसे उनको याद रखना है, कैसे फॉर्मूले में पुट करना है, फिर कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ईच एंड एवरीथिंग मैंने आपको बता रखा है, ठीक है जी। इसीलिए यहां पर आ जाएगा। फिर मीडियन की बात आएगी तो यहां पर जो लिंक होगा उसको क्लिक करना, डायरेक्ट ही मीडियन की बात होना शुरू हो जाएगी वीडियो में। कुछ नहीं करना आपको, 1 घंटा 20 मिनट से शुरू होगी वीडियो और 1 घंटा 30 मिनट तक, पूरे 10 मिनट दे डालो, इन्वेस्ट कर डालो। मीडियन क्या होता है, कैसे इसको निकालते हैं, क्या क्या वैल्यूज मीडियन के फॉर्मूले में होती हैं और उन वैल्यूज को कैसे टेबल के अंदर से ढूंढा जाता है, कैसे उनको लिखा जाता है, कैसे उनको निकाला जाता है और फिर कैसे उनको फॉर्मूले में रखा जाता है और कैसे उनको सॉल्व करके मीडियन निकाला जाता है। जी हाँ, ये सारी की सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। वीडियो यही वाली है, लंबी वीडियो है, लेकिन मैंने जो लिंक बनाया है वो डायरेक्ट आपके मेन, मीडियन और मोड वाले हैं। आप देखिए 9.6 मिलियन व्यूज। क्यों बता रहा हूं मैं ये बात? क्योंकि क्वालिटी कंटेंट है, यहीं से आपका syllabus कंप्लीट होगा। अब मुझसे रुका नहीं जा रहा, मैं इसी टैग के अंदर अगला जो चैप्टर है वो भी आपके लिए कवर करवा देता हूं, जिसका नाम है प्रोबेबिलिटी। जी हाँ, प्रोबेबिलिटी, प्रायिकता जिसको आप हिंदी में कहते हैं। तो इसके अंदर क्या क्या चीजें हैं? सबसे पहले क्लासिकल डेफिनेशन ऑफ प्रोबेबिलिटी, क्या प्रोबेबिलिटी क्या होती है, किस चीज को कहते हैं। तो भैया कॉन्सेप्ट सीखने के लिए ये वाला जो लिंक आपको यहाँ पे दिया गया होगा, इस पर क्लिक करना। क्या कॉन्सेप्ट सिखाया है मैंने, ओए होए जबरदस्त, मजा आ जाएगा आपको। मैंने देखी थी वीडियो, मुझे भी देख के मजा आ गया, तो आपको क्यों नहीं आएगा। मतलब मैं भी सोच रहा था यार मैंने इतना बढ़िया कैसे सिखा दिया। तो ये चीज आप देखना वीडियो इतने जबरदस्त तरीके से प्रैक्टिकली करके प्रोबेबिलिटी कैसे होती है, क्या होती है, डिमॉन्स्ट्रेशन करके आपको दिखाया है, देखकर चीजें जल्दी समझ में आती हैं, तो इसीलिए इसको देख लेना। यहाँ क्लिक करोगे तीसरे मिनट से वीडियो स्टार्ट होगी, ग्यारहवें मिनट तक देखना। पूरा टाइम लिया है मैंने प्रोबेबिलिटी कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझाने के लिए, ये आप समझ गए। उसके बाद सिंपल प्रॉब्लम्स आपकी आएंगी फिर सवाल में प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड। तो क्वेश्चंस आपके यहाँ पर हैं कुछ, पैंतीसवें मिनट से यहाँ पर एक लिंक मिलेगा आपको, पैंतीसवें मिनट से अड़तीसवें मिनट से अड़तीस सेकंड तक वीडियो देखना। इस लिंक पे क्लिक करके यहाँ पर एक क्वेश्चन करवाया गया है, उस क्वेश्चन से आपको क्लियर होंगे, उसमें ऑप्शन है अलग अलग एक दो, तो वहाँ से आपको क्लियर होगा कि प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन में कैसे फॉर्मूला यूज़ करना है, कैसे रखना है, कैसे वैल्यू सोचनी है, कैसे निकालनी है और कैसे अपना आंसर लेकर आना है, वो चीज़। और तीसरा है कार्ड। कार्ड यानी पत्ते, आपको पता है कि पत्तों वाले सवाल, कार्ड वाले सवाल भी आपके आने के बहुत चांसेस रहते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर कार्ड का कॉन्सेप्ट भी मैंने ऐड कर दिया है इस लिंक में। तो यहाँ जो लिंक मिलेगा उस लिंक पे जो आप क्लिक करेंगे तो आप कार्ड के लिंक पे पहुंच जाएंगे। डायरेक्ट कार्ड की बात होगी, और कार्ड भी मैंने ऐसे समझाया नहीं है कि ये लाल कार्ड है, ये नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसे नहीं भैया, Dear Sir से पढ़ रहे हो कुछ तो अलग मिलेगा। यहाँ पर मैं आपके लिए कार्ड लेकर आया, कार्ड आपको दिखाए, टेबल पे मैंने फैला दिए कि ये सारे कार्ड हैं। जब आप देखकर चीज़ें समझोगे ना तो वो चीज़ें हमेशा यहाँ फिट रहती हैं। तो वहाँ पे मैंने आपको दिखाए कि ये बावन के बावन कार्ड हैं, इतने लाल हैं, इतने काले हैं, लाल में ये वाली कैटेगरी है, ब्लैक में ये वाली कैटेगरी है, ये वाले इतने हैं, ये वाले नंबर हैं, ये वाले फेस हैं, और इनकी प्रोबेबिलिटी ऐसे निकलेगी, इनकी ऐसे निकलेगी, ईच एंड एवरीथिंग यहाँ पर आपको मैंने सिखा दी है। तो इसलिए इस टाइम स्टैम्प में इस लिंक पे क्लिक करके कार्ड का कॉन्सेप्ट समझ लेना, प्रोबेबिलिटी आपकी क्लियर। मार्बल आ जाए, कंचा आ जाए, कुछ भी आ जाए वो यहाँ से आपका क्लियर हो जाएगा, कार्ड आ जाए वो यहाँ से आपका क्लियर हो जाएगा, कॉन्सेप्ट आपका यहाँ से क्लियर हो जाएगा। फिर प्रोबेबिलिटी के अंदर से कुछ भी आ जाए, जी हाँ कुछ भी आ जाए, सवाल आप बना डालोगे। तो ये तो मैंने आपको समझाया है कि कैसे कैसे आपको क्या क्या करना है। तो अभी पहली फुर्सत में अगर नहीं करा अभी भी ये काम कर लो, इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लो, ठीक है जी। पीडीएफ हमारे कहाँ मिलेगी, हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी आपको, ग्रुप में ज्वाइन भी कर लेना। पीडीएफ वहाँ से डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेव कर लो, और सिर्फ और सेव मत करो, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो, जितने भी आपके क्लासमेट हैं सबको पीडीएफ भेज दो और उनको समझा देना कि कैसे कैसे इस पीडीएफ का फायदा उठाना है, इसको रखना नहीं है, इसमें जो लिंक है वो लिंक कैसे कैसे बनाए गए हैं, वो लिंक पर क्लिक करोगे तो उतने मिनट से उस कॉन्सेप्ट की वीडियो स्टार्ट हो जाएगी। कॉन्सेप्ट देख के समझना है, नोट बनाने हैं अपने, ताकि बोर्ड एग्जाम में अच्छे से रिवीजन कर सको। तो यहाँ पर इस तरीके से अगर आप कर लेते हैं तो सिर्फ और सिर्फ साढ़े तीन घंटों में, सिर्फ और सिर्फ दो सौ मिनट में, सिर्फ और सिर्फ बारह हज़ार छः सौ सेकंड के अंदर आपकी इस बुक का पूरा का पूरा syllabus कंप्लीट हो गया है। जी हाँ मेरे दोस्तों, syllabus कंप्लीट हो गया है और ये चीज़ आपको अब करनी है। इसीलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको अब लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो भैया चैनल को सब्सक्राइब क्यों नहीं करा आपने?
सब्सक्राइब कर लो फटाफट, ठीक है जी। क्यों? क्योंकि अभी पेपर जैसे आपका करीब आता जाएगा तो आपके लिए मैं लाइव सेशंस भी लेके आऊंगा। जी हाँ दोस्तों, घबराना नहीं है, बोर्ड एग्जाम फोड़ के आएंगे आप लोग। किसके साथ? मेरे साथ लाइव सेशन लेके आऊंगा। ये सारी चीज़ें मैं आपको फिर दोबारा से लाइव वन टू वन आपसे बातचीत करते हुए आपके सामने चीज़ों को सॉल्व करवाऊंगा, आपसे भी क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा लगे हाथों, आपके आंसर में चेक करूंगा लगे हाथों, फिर आपको आपकी गलतियां बताऊंगा और आपकी गलतियां सुधारूंगा, ताकि जब आप पेपर में एग्जाम देने जाएं तो वहां पर आप कोई गलती करके ना आए। और 90 प्लस का जो आपका नारा है, जो आपका मकसद है, जो बेहतर करने का मकसद है, ठीक है, जितना आप अच्छा तैयारी कर सकते हैं, जितने अच्छे से पेपर दिखा सकते हैं, वो मकसद आपका पूरा हो। तो इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिए। आपके साथ में एंड दिन तक, आखिरी दिन तक, पेपर देने के दिन तक बना रहूंगा। मेरे साथ आप लोग भी बने रहिएगा। बहुत ही जल्द लौटूंगा एक और नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए बने रहें Dear Sir के साथ। जय हिंद।